ओम गंगंपते नमः ओम नमश्यवाई हे प्रिय भक्तों आप सभी को हरताले का तीज की हार्दिक शुपकाम नए आप सभी का सुहाद अखंड रहे महादेव जी और माता पार्वती की क्रिपासे आपकी मांग का सिंदूर सदयव दमत्ता रहे आपके हाथों के चूड़ियां खनत्ती रहे और आपके परिवार में खुश्यां सदयां बनी रहे आज भाद्र बदमास के शुक्ल पक्स की त्रित्या दिथी है आज भगवान शिव और मादा पार्वती के अमर प्रेम का प्रती हरी ताली का तेज व्रत है मादा पार्वती ने भगवान शिव जी को पती के रुप में प्राप्त करने के लिए हर्ताली का तेज का व्रत क्या था यह व्रत अखंड स्वभाग्य को देने वाला माना गिया है महिलाएं आज के दिन अपने पती की लंबी आईयों के लिए निर्जला व्रत रखती है और कुवारी कन्या भी मन पसंद वर की प्राप्ती के लिए यह व्रत करती है तो आज मैं आपको सुना रही हूँ हर्ताली का तेज व्रत की बड़ी ही दुरलब और पावन कथा इस कथा को पूरा सुनने से हमारी समस्त मनोकामने पौण हो जाती है तो आप सभी से विनम्र निवेदन हैं की से बड़ी ही श्रद्धा और प्रसंचितमन से पूरा अवश्य सुनियेगा हे प्यवत्तों इस कथा को बीच में नहीं छोड़ना चाहिए इसलिए इस कथा को पूरा अवश्य सुने शिरी वेद व्यास की परम शिश्य शिरी सूत जी महराज ने शौनतादी 88,000 रिशिवरों की प्रशन करने पर हर्ताली का अवरत कथा को सुनाना प्रारम भगिया सती व्रत को धारन करने में परम श्रेष्ट माधा पार्वती और गले में नर्मोंडों की माला को धारन करने वाले अजर अमर देवों में श्रेष्ट गरल कंठ धारी भूत भावन भगवान आशुतोश शंकर की सरवरतम बंदना करता हैं भगवान शंकर की जय हो जय हो हे प्रिवत्तों केलाश परवत की शिखर पर विराज मान शिवजी से पारवती जी ने पूछा हे स्वामी हे महेश्वर आप आज मुझे कोई गुप्त से गुप्त रहस्य की बात बताने की क्रिपा करें वह ऐसी बात हो जो सभी धर्मों का सार अल्प परिश्रम से ही करने योग्य तथा अत्यंत पलदाइनी कथा का जिसमें समावेश हो यदि आप मुझे पर प्रसन है तो उसे बताने की क्रिपा करें हे प्रभो मैंने पूर्व जनम में ऐसा कौन सा तप, दान या व्रत किया था जिसके पलस्वरूप आप जैसे त्रे लोग के अधिश्वर, अनादी और अनंत रोप वाले पती मुझे प्राप्त हुए तब शिपजी भगवान ने कहा कि हे देवी पारवती, अब मैं तुम से सर्वत्तम व्रत का कथन करता हूँ, क्योंकि तुम मेरी प्रियसी हो, मैं तुम से इस गुप्त व्रत को बतलाता हूँ, जेस परकार, तारों में चंद्र, ग्राहों में सोर्य, बर्णों में भामण, देताओं मैं विष्णो, नदियों में गंगा, पुराणों मैं महाभारत, वेदों मैं सामवेध और इंद्रियों में मन शृष्ट है, उसी परकार पुराणों एवं वेदों का सर्वस्व, जिस तरह कहा गया है, उसी प्राचीन व्रत को मैं तुम से कहता हूँ, तुम उसे पूर्वकाल में जिस व्रद को तुमने किया था उसी के प्रभाव से तुमने मेरी पत्नी का स्थान प्राप्त किया है प्रिये ऐसा होने के कारण ही मैं तुमसे इस व्रद को प्रकट करता हूं भाद्र पद्मास के शुक्ल पक्ष में हस्त नक्षत्र से युक्त तृतिया तिथी के दिन इस व्रद का नुष्ठान करने से तृविध ताप देहिक दैविक एवं भौदिक पाप से इस्त्रिया मोक्त हो जाती है हे दिवी पूर्वकाल मैं इस महान व्रद को तुमने हिमालने परवत पर किया था उन सभी पूर्व व्रद का मैं तुमसे वर्णन करूगा तब पार्वती जी ने कहा कि हे लान मैंने इस उत्तम व्रद को किस परकार किया था उन सभी व्रितांत को मैं आपकी मुख कमल से श जो अनेग प्रकार की भूमी तथा विवित व्रिक्षों से परिव्याप्थ है। उस परवत पर अनेग प्रकार के पशुबक्षी देवगर्ण गंधर सिद चारण आदे सर्वदा अनंदित मन से खूमते रहते हैं। वहां पहुँचकर गंधर्व निरंतर गान क्या करते हैं। अपसराएं नाचती हैं। यह परवत आकाश के स्मान उंचा है। उसकी चोटियां सदैव परपसी ठकी रहती हैं। तथा गंगा का निरंतर निनांद होता रहता है। हे पारवती, तुमने अपनी बाले अवस्था में जिस परकार की कठोर तपस्या की थी, मैं उसका वर्णन करता हूँ। वे भी तुमने बारा वर्षों तक नीचे को मुख और उपर को पैर करके तपस्या की थी। इतनी अवधी तक तुमने अननांखा कर पेड़ों के की जला देने वाली गर्मी में तुमने पंचागने से श्रीयर को तपाया। श्रावन की मुस्लाधार वर्षा में खुले आस्मान की नीचे बीना अन जल ग्रहन किये तुमने समय व्यतित किया। तुमने किसी भी मौसम की कोई प्रवाह नहीं कि और निरंतर तप किया। तुम्हारे पिता हिमवान बहुत ही दुखी और चिंते थुए। वे तुम्हारे विवाह के विश्य में चिंता तुर्व हो गए कि ऐसी तपस्वनी कन्या के लिए वर कहां से उप्रप्ध हो सकेगा। ऐसे ही समय में भ्रमा बोत्र नारत जी अकाश मार्ग से तुम्हारे पिता के पास आए। तुम्हारे पिता ने उन मुनी श्रेष्ट को आसुन आदी देकर उनकी पोचा कि और कहा हे मुनी वर आप अपने आने का कारण बताईए। क्योंकि परम सुभाग्य से ही आप जैसे महानुभावों का आग्मन होता है। फिर नारत मुनी ने कहा हे देश वाहक के रूप में भिजा है। और कहा है कि अपनी इस कन्या रतन को किसी योग के पुरुष के ही हाद में अपित करें। चंपून देवों में वासुदेव से बढ़कर अन्य कोई देर नहीं है। इसलिए मेरी भी यही राय है कि आप अपनी कन्या भगवान नारद जी की बात को सुनकर गिरी राज गद गद हुए। उनके तो जैसे सारे कलेश ही दोर हो गए। वह प्रसंद चित होकर बोले। हे नारद जी यदि भगवान विश्णु ने मेरी कन्या को ग्रहन करने की स्वयम इच्छा की है। तो मुझे कोई अपत्ति नहीं है। वे तो साक्षात भ्रहम है। हे महरिशी यह तो हर पिता की इच्छा होती है कि उसकी पुत्री सुक संपदा से युक्त पती के घर की लक्ष्मी बने। पिता की सार्थकता इसी में है कि पती के घर जातर उसकी पुत्री पिता के घर से अधिक सुखी रहे। हे देवरिशी न भगवान भुलेनात बोले कि हे पार्वती हिमवान द्वारा इस प्रकार का निश्चे आत्मत उत्तर पाकर नारद जी उस स्थान से अंतर ध्यान होकर शंक चत्र गदाधारी विश्णु जी के पास उपस्थित हुए नारद जी ने हाथ जोड़कर प्रणाम करते हुए विश्णु भगवान से कहा हे देर मैंने आपका विवाह संबंध परवत राज हिमवान की पुत्रे से निश्चित कर दिया है हे प्रिय भगतों आगे भोलेनात बोले कि हे पार्वती उधर हिमवान ने प्रसन होकर तुम से कहा कि हे पुत्री मैंने तो तुम्हारा विवाह भगवान मिश्टों के साथ पक्का कर दिया है पीता द्वारा ऐसे वचन सुनकर आप अपनी सखी के घर चिरी गई और वहीं भूमी पर लेटकर अत्यांत विलाप करने लगी आपको रुदन करता हुआ देखकर आपकी सहेल पूछा कि हे देवीन तुम अपने दुख का कारण हमें बताओं हम सभी सख्यां आपका कारे पूरा करेंगी सख्यों द्वारा आश्वासन पाकर आपने उत्तर दिया कि हे सख्यी आप सभी सुनिए मेरी इच्छा महादेर जी के साथ विवाह करने की है परन्तों मेरे पिता ने मेरी इच्छा के विरुत कारे किया है अर्थार उन्होंने विश्णो भगवान जी के साथ मेरा विवाह करने का नारद जी को वचन दे दिया है इसलिए हे सख्यों अब मैं अपने शरीर का निश्चित रूप से परित्याद करूंगी हे बार्वती तब तुम्हारी बात पर तुम्हारे पिता ना पहुंच सके इस प्रकार की गुप्त मंतर ना करके तुम अपनी सख्यों के साथ निर्जनवन में पलायन करके उसके बाद तुम्हारे पिता हिमवान ने पास बडोस के पर तेक घरों में तुम्हारी खोज की परन्तु तुम्हारा कहीं भी पता न लगा तुम्हारे पीता ने तुम्हें ना पाकर मन में संदेह किया कि कहीं किसी देव दानव किन नरादी ने मेरी पुत्री का पढ़न तो नहीं कर लिया है वे इस सोच में भी पढ़ दे कि अब मैं नारद जी को क्या जवाब दूँगा क्योंकि मैंने उनसे विष्णो जी के लिए पुत्री के विवागा वचन दिया था अब मैं उपहास का पात्र बनूँगा ऐसा सोचते सोचते वे घबरा कर मुर्चित हो गए सभी लोग उनके पास इकठे होकर उनसे पूछने लगे हे पर्वत्राज आप अपनी मुर्चित वस्था का कारण हमें बताईए कुछ स्वस्थ होने के बार हिमाले ने उन लोगों से कहा कि मेरी कन्यागा किसी ने अपहरं कर लिया है अथ्वा हो सकता है कि किसी विश्धर सर्प ने उसे डंस लिया हो अथ्वा सिह व्याग रादे किसी हिंसक पशों ने भाक्षन कर लिया हो यही मेरे दुख का कारण है ना जाने मेरी पुत्री कहां चली गई अब मैं क्या करूँ ऐसा कहती हुए ही मान ने इस प्रकार कांपने लगे जैसे किसी प्रचंड आंधी में पवरेक्षे हिलने लगते हैं उसके बाद तुम्हारे पिता तुम्हारी खोज में भ्यानक जंगल के भीतर अग्रसर हुए इधर तुम तो पहले से ही अपनी सक्षियों के साथ उस भीषन वन में जा चुकी थी उसी स्थान पर एक नदी प्रवाहित हो रही थी वहाँ एक गूफा भी थी तुमने उसी गूफा में जाकर निर्जला और निराहार रहकर मेरी बालू की मुर्ति बनाई जो शिव पार्वती सहित थी इस मुर्ति की तुमने स्थापना की जब भाद्र पदमास के श्योकल पक्ष की तृत्या को हस्त नक्षत्र था तब तुमने उस दिन रात्री में जागरन करकी गीत भोग आदी के साथ मेरा भक्ती पूर्वक पूजन किया हे देवी पार्वती तुम्हारे द्वारा की गई उस कठीन तपस्या एवं रत की प्रभाव से मेरा सिहासन डोलने लगा मेरी समाधी तूटी और जहां तुम अपनी सक्षियों के साथ थी मैं उस स्थान पर जा पहुँचा मैंने तुम से कहा कि मैं तुम से अत्यांत प्रसंग हूँ तुम मुझसे अपना इच्छित पर मांगो तब उत्तर मैं तुमने कहा कि हे देव यदि आप मुझे पर प्रसंग है तो आप मुझे पती रूप में प्राप्थ हूँ मैंने तथास्तू ऐसा कहकर फिर अपने कलाश परवक पर आगया मेरे चले जाने के बाद तुमने प्रादा हकार नदी में सनान करके मेरी स्थापित मुर्ती का विसर जन किया इतना करने के बाद तुमने अपनी सक्षियों के साथ रत का पारण किया उसी समय तुम्हारे पिता हिमालने भी तुम्हें खोचते हुए उसी जंगल में आ पहुंचे किन्तु वन की गहनता के कारण चारों ओर धुणने पर भी तुम्हारा कुछ भी अतापता ना लगा अब तो वे निराश होकर भूमी पर गिर पड़े फिर पुन्हा उठने के बाद हिमालने दो कन्याओं को सुक्त अवस्था में देखा उन्होंने पास आकर तुम्हीं गोद में उठा लिया और रुदन करने लगे रोते रोते ही उन्होंने तुम से पूछा कि तुम इस घंगो और जंगल में किस प्रकार आप हुँची पिता की बाद सुनकर तुमने उनसे कहा कि हे पिता जी मैं अपना विवाह शिर जी के साथ करना चाती हूँ परन्तु मेरी इच्छा के प्रतिकूल आपने विष्णु भगवान से मेरा विवाह संबंध स्थिर कर लिया इसी कारण रुष्ट होकर मैं अपनी सक्षियों के साथ घर का परित्या करके इस भीष्ण वन में चली आई हे तात यदि आप मुझे घर ले जाना चाहते हैं तो मुझे महादेव जी से विवाह करने की आग्या दीजी मेरा ऐसा ही द्रेड लिच्चे है हे पियभक्तों आगे महादेव जी बोले कि हे पार्वती तुम्हारे द्रेड संकल्प को जानकर तुम्हारे पिता ने कहा कि ठीक है और वी तुम्हें अपने साथ घर वापस ले गए घर पहुंचने पर मेरे साथ तुम्हारा पाणी ग्रहन हुआ भादरपट कि शुकल प्रिट्या को तुम्हें मेरी अराध्ना करके जो व्रत किया था उसी के फल्स्वरूप मेरा तुमसे विवाह हुआ उसी व्रत के प्रभाव से तुमने अचल स्वभाग्या प्रप्त कर लिया इसलिए हे देवी पार्वती सुभाग्य की इच्छा करने वाली प्रतेख यूवती को यह वरत पूरी एक निष्ठा तथा आस्था से करना चाहिए हे प्यभक्तों इस कथा को सुनकर भगवान शिव शंकर से यही प्रात्ना है कि जैसा अखंड़ सुभाग्य जगाच जन्नी माता पार्वती को मिला उन्हों ने शिव जी को अपने अखंड शुहाग के रूप में सदा सदा के लिये प्राप्त किया माता प्रावती के पती उनका प्रेम उनकी तपस्या अमर हो गई वैसा ही सुभाक्या हर ताली का तीज का व्रत करने वाली हर सुहागा निस्त्री को प्राप्थ हूँ तो प्रेम से कहिए उमापती महादेर जी की जै बोलिए भगवान शिरिगौनी शंकर जी की जै ओम नमस्षिवाए हे प्यभक्तों आगे भगवान भोलेनात माता पार्वती से बोले कि मैंने आज तक इस व्रत का कथन किसी से नहीं किया है हे देवी तुम अपनी सक्षियों के द्वारा हरन की गई थी इसी से इस व्रत का नाम हरी ताली कपड़ा यह सुनकर पार्वती जी ने कहा कि हे प्रभो आपने इस व्रत के नाम का निरूपुन तो कर दिया अब इसके विधान तथा महात्तम में का वर्णन भी कीजिए इस वरत को करने से क्या फल होता है तथा इस वरत को पहले किसने क्या था यह है भी बद्खलाने की ख्रिपा करें तब फुले नाथ ने कहा की हे देवी पार्वति अब मैं तुमसे इस वरत का विधान बताता हूँ सोभाग्य की कामना करने वाली सभी नारियों के लिए यह वरत करने योग्य हैं, क्योंकि यह वरत इस्त्रियों का सोभाग्य दायत है। इस दिन माता पार्वती, शेवजी और गणेशी की पूरे विधी विधान से पूजा कने चाहिए। सरप्रथम केले के पत्तों से एक मंडब का निर्मान करें उसके बाद उस मंडब को वस्त्रों से अच्छादित करके उसमें सुगंधित चंदन का लेप करें फिर पारवती सहिद शिर्जी की बालू की मुर्ति बनाकर स्थापित करें और मृदंग आदी बाज़ों को बजाकर वेवेद प्रकार के सुगंधित पुष्पों एवं नवध्य आदी चढ़ाकर भोले नात की पूझा करें पूझन के बाल उस दिन रात्री में जागरण करें सुपारी जामुन पूड़ी मौसमी पल नारंगी आदी का भोग अरपित करें नारियल के जलसे अभिशेक करें पांच मुखवाले शानती स्वरूप एवं त्रिशूल धारिश्यव को मेरा नमस्कार है ऐसा कहकर नमन करें तथा स्रिष्टी स्वरूपा माता पारवती को मेरा नमस्कार है इस व्रकार कहकर मेरे साथ तुम्हारी पूजा इस्त्रियों को करनी चाहिए विधिवत कथा श्रवन करने के बाद समर्थे की अनुसार भामन को अन्वस्त्र एवं धन प्रतान करें उसके बाद दक्षिना देकर यदि संभव हो तो इस्त्रियों को आभूशन आदी भी दें इस विधी से जो इस्त्रियां इस व्रत को करती हैं उन्हें साथ जन्मों तक राज्य सुक एवं सोभग्य प्राप्त होता है अनुष्ठान की समाप्ति पर नारियों को चाहिए कि वे चांदी, सोने, तामबे, अत्वा, इन सभी के अभाव में बांस की डलिया में वस्त्र, पल, पक्वान आदी रखकर दक्षिना के साथ प्रामन को तान करें और अंत में दोसरे दिन व्रत का पारण करें हे परवती, जो नारियां इस विधी से व्रत का अनुष्ठान करती हैं वे तुम्हारे समान अनुकूल पति को प्राप्त करके इस लोग में सभी सुखों का उपभू करती हुए अंत में सायुज्य मुक्ति प्राप्त करती हैं इस कथा के श्रवन कर लेने से ही इस्तरियां हजारों अशुमेध यग्य एवं सैंक्डों व्रत उपवास की करने का प्र प्राप्त करती हैं हे देवी परवती, मैंने तुमसे इस सर्वत्तम व्रत का कथन किया जिसके करने से करोडों यग्यों का वर्ण सहजी प्राप्थ होता है। इसलिए इस वरत के पल का वर्णन सुर्वता अकत्तिया है। हेप ये भक्तों, आईए अब तीज माता की कथा का श्रवन करते हैं। प्राचिन समय की बात है, एक गाउं में एक नननन भाबी रहती थी। भाबी बहुती धार्मिक विचारों वाली थी। वह पूजा, पाध, धरम, करम के कामों को किया करती थी। और उसकी ननन्द सीधी साधी थी, पुझा पाठ धरम करम में उसका मन नहीं लगता था, ननन्द की भी शादी हो गई थी भापी हर साल तीज का व्रट किया करती थी तीज माता के नाम पर सुहाग की पिटारी दान किया करती थी जब तीज का वरत आया तब भावी ने अपनी ननन्द को भी बुलाया ननन्द तो आ गई पर वह अपनी भावी के साथ ना तो वरत करती और ना ही वरत की कथा सुनती थी भाबी ने तीज का व्रत किया तीज माता की कथा सुनी और तीज माता के नाम पर सुहाग की पिटारी सुहाग इनों को दान की तीज प्रतसमाप्थ होने पर ननन्द अपने ससुराल चली गई हे प्रीभक्तों जैसे ही ननन्द कांच की चोड़ियां पहनती तो वह तूट जाती उसके माथे से बिंदी गिर जाती और सिंदूर भी उड़ जाता वह जो भी सिंगार करती वह अपने आप मिट जाते थे ननन्द इन सब भी बातों से बड़ी चिंतित हुई फिर उसने ये सारी बातें अपनी सास को बताई सास भी ये सारी बातें सुनकर बहुत चिंतित हुई वह अपने गुरू के पास गई और अपने गुरू को उसने सारी बातें बताई गुरू बहुत ही पहुँचे हुए पुचारी थे गुरू जी इन सब बातों को सुनकर सारी बातें जान गए फिर गुरू ने कहा कि आपकी बहु को विद्वा होने का योग बन रहा है इस कारण उसके सिंगार के सारे वस्तु तूट रहे हैं और गिर रहे हैं सास ने हाथ जोड़कर इस विपत्ति से निकलने का उपाय पूछा तब गुरुदेव ने बताया कि अमर सुहाग का वर्दान सिर्फ माता पार्वती ही देती है अपनी बहु को कहो कि वह तीज का वर्द करें माता पार्वती भगवान शिव और गणेश ची का विधिवत पूछा करें वर्द की कथाएं सुनें तीज माता के नाम पर सुहागी नों को सुहाग की पिटारी तान करें इससे माता पार्वती प्रसंद होंगी और उसे अमर सुहाग होने का आशिरवत प्रदान करेंगी सास गुरु देव को प्रणाम और धन्यवाद करके घर को वापस आ गई और बहु को सारी बातें बताई बहु सारी बातें सुनने के बाद पश्टाने लगी कि कैसे उसके भावी हर पूजा पाठ में उससे पूजा करने के लिए कहा करती थी पर वह थोड़ा सा आलस की वज़ा से मना करते थी वह भगवान से और माता से भी ख्षमा मांगने लगी तीज वरत आने पर वह अपने माई के गई और अपने भाबी के साथ तेज का व्रत किया, भोले नात माता पार्वती और गनेश भगवान का विधिवत पूजन किया, व्रत की कथा सुनी, तेज माता के नाम पर सुहाग की पिटारी सुहागिनों को बांटी, अब वह जब भी शिंगार करती, तो ना तो उसकी चोड़ी उड़ती ना उसकी बिंदी गिरती और ना ही उसका सिंदूर उड़ता, ननन्द अपनी भाबी की तरहा हर साल तीज व्रत करने लगी, व्रत के प्रभाव से उसके घर में अंधन सुक्स भग्य की व्रिधि हो गई, हे तीज माता अपने सभी भग्तों पर अपनी कृपा बन करना, तो प्रेम से बोलिए तीज माता की जय, हे प्रिय भग्तों, आईए, अब मनो कामना को कोण करने वाली भगवाई शिव और माता पार्वती की बड़ी ही दूरलब कथा को सुनते हैं, एक बार की बात है, माता पार्वती शिव जी भगवान को पती के रोप में न की, शिव जी ने पार्वती जी की परिक्षा लेने के लिए सब तरेश्यों को भेजा, सब तरेश्यों ने शिव जी के सैंक्डों अबगुण गिनाए, पर पार्वती जी को महादेव जी के अलावा किसी और से विवाह मंजूर नहीं था, तब शंकर जी ने स्वयाम पार कट हुए, और पार्वती जी को वर्दान देकर अंतरध्यान हुए, इतने मैं ही पार्वती माता जहां तब कर रही थी, वहीं पास मैं, तालाव मैं मगरमच ने एक लड़के को पकल लिया, वह लड़का जान बचाने के लिए चिलाने लगा, तब पार्वती जी से उस बच कींच कर ले जा रहा है, लड़के ने देवी को देखकर कहा, कि मेरी माता पिता और भाई बंधु कोई नहीं है, आप मेरी रक्षा करीं, तो पार्वती जी ने कहा, कि मगरमच इस लड़के को छोड़ दो, फिर मगरमच गोला, कि दिन के छटे पहर में, जो मुझे मिनता है मैं उसे अपना आहार समझ कर स्विकार कर लेता हूँ, यह मेरा नियम है, ब्रामदेव ने देन के छटे पहर में इस लड़के को भेजा है, तो मैं इसे क्यों छोड़ूँ, पार्वती जी ने विन्नती की, कि तुम इसे छोड़ दो, बदले मैं तुम ही जो चाहिए, वह मच बोला, कि एक ही शर्ट पर मैं इसे छोड़ूँगा, आप मैं तब करके महादेव जी से जो वर्दान लिया है, यदि उस तब का पल मुझे दे दे, तो मैं इसे छोड़ दोंगा, पार्वती जी तुरंक तयार हो गई, उन्होंने कहा, मैं अपने तब का पल तुम ही दे तो मत करू, हजारों वर्षों तर जैसा तब किया है, वैसा देवताओं के लिए भी संभव नहीं है, उसका सारा पल इस बालग के प्राणों के बदले चला जड़ागा, फिर पार्वती जी ने कहा, कि मेरा निश्चे पका है, मैं तुम ही अपने तब का पल देती हूँ, त कर मच ने पार्वती जी से तब दान करने का संकल्प करवाया, तब का दान होते ही, मगर मच का देहर तेजी से चमकने लगा, और तब वह बोला कि हे पार्वती, यह देखो, तब की प्रभाव से मैं तेजस्वी बन गया हूँ, तुमने जीवन भर की पूंजी एक बच्चे के लिए वियर्थ कर दी, चाहे तो अपनी पूल सुधारने का एक मौका और दे सकता हूँ, तब पार्वती जी ने कहा, हे ग्राहे, तब तो मैं पुनहा कर सकती हूँ, किन्तु यदि तुम इस लड़के को निगल जाते, तो इसका जीवन वापस नहीं मिल सकता था, देखत पार्वती जी ने विचार किया, कि मैंने तब तो दान कर दिया है, अब पीर से तब आरंब करूंगी, पार्वती जी ने पीर से तब करने का संकल्ब किया, भगवान सदाशिव पीर से प्रकट होकर बोले, हे पार्वती, भला आप क्यों तब कर रही हो, तब पार्वती जी ने कहा कि हे प्रभू मैंने अपने तप का पल दान कर दिया है आपको पती रूप में पाने के संकल्प के लिए मैं पेश से वैसा ही घोर तप करके आपको प्रसंद करूंगी तब महादेव जी बुले मगर मच और लड़के दोनों रूपों मैं ही था तुम्हारा मन प्राणी मात्र में अपने सुख दुख का अनुभव करता है या नहीं इसकी परिक्षा लेने के लिए मैं नहीं यह लिला रची थी अनेक रूपों में दिखने वाला मैं एक ही हूँ मैं अनेक शरीरों में शरीरों से अलग निर्वी कार हूँ तुमने अपना तप मुझे ही दिया है इसलिए अब और तप करने की कोई अव्शक्त नहीं है हे प्रिवग्तों देवी ने महादेव जी को प्रणाम कर प्रसन मन से विदा किया तो प्रेम से बोलिए भगवान शंकर और माधा पार्वती की जय